गोधन रिया योजना की किरकिरी कुछ गौशाला संचालक लोग मनमानी पूर्वक कर रहे हैं। ताजा मामले में हम अगर रुख करें तो आमदी नगर खुटकों की और तो यहां गौवन्ष गौशाला में नहीं बलकि दिन रात कॉलनी में विचरन कर जुंड में सलक पर बै कर रखना ये सब जिम्मिदारी गौशाला संचाला की है ना कि गौवमाता का दूद दो कर उन्हें आवारा खुला छोड़ देना जिसे वे सलकों पर दुरगटनाव का कारण बंती नजर आए। यहां हम बात कर रहे हैं हुटकों आमदी नगर में संचालीत गौशाला की त बड़ी संख्या में जुन्ड के जुन्ड ये आवारा मवेशी लोगों को आवाज जाही करने में काफी दिक्कते डालते देखी जा सकते हैं वहीं आए दिन इन खुले मवेशियों के कारण काफी दुरगटनाए होती दिखाई भी पड़ रहे हैं कई लोगों के एक्सरेन तो इन मवेशियों के बीच में आने के कारण हो रहे हैं दो पहर भर ये जुन्ड के जुन्ड मवेशी रिहायशी इलाकों में कालोने के घरों के सामने खड़े दिखाई देंगे रात की स्थिति में और भी भयावा स्थिति होती दिखाई पड़ती है जब स्ट्रीट लाइ को ने अपनी पीड़ा जहां बताई वहीं गोशाला संचाला के खिलाप काफी नाराजगी जाहिर की और बलते हैं मवेशी नहीं है करके एक यहां पर गोठान भी संचारी तरह जाता है उसके कारण लोग इतने तरस्ट हैं कि उनके कम सम पचास गाये फुड़कों में ऐसे घुमती है जैसे कि उनके घर के मालिकाना है वहां पर किसका है वह खटाल गोठान किसका है पता नहीं इ साब कताब से मिल जाता है गाई करके तो साड़ गात चल रही है साथ में तो यहां पर सबसे बहले से था कि पारसण पो को देखना चाहिए स्ट्रीट लाइट आए दिन बंद थी मैं पूरों एल्डर में हूँ पहले यहां पे लाइट बंदोने से मैं ट्रांसफर्माइट पर जाके MCB आउन करें यहां पे सभी लोग से जानकर ही ले सकते हैं अभी यहां पे देख रहें कमसे पारसा जीतने वास यहां लापता है अधेरे में गायों की स्थित समध में नहीं आती है और जो भुजूर्ग है वह अक्सार इसे टकरा जा रहे हैं दुर्गट्टा अग्रस हो रहे हैं ऐसे में शासन प्रशासन के अलावा जो गायों की बेखर यहां पर कर रहा है जिनका आप विजय अगरवाल बताये गया है उनको भी चाहिए कि अपनी गायों को अपनी अरिये में रखें यहां गौठान जो चला रहा है उसको समझ में आना चीए जैनवर छोड़ने का नहीं है बांद के रखना चीए कि इतना अंधिर है कि वो दीख भी नहीं रही है ना काई वो देको अधर की लाइट से लिखेंगे में गौसाला खोल पर रखेंगे हैं उनका तो फोड़ने नहीं चीए और उसको गाय को छोड़ देते हैं तो राज बर इज़र पेखते हैं अफिर दिन में तहां जाती है मतलब तो मालूम हो जाते हैं नहीं स्षड़ बेचने से बर मतलब दूड बेचने से पर मतलब झाखते हैं कि इन में जोड देते हैं गाय को कि खोड़ देते हैं वो किसके तरवाजे में जाके को और कर पर देखो कि अंधेरे में दिख नहीं होता है देखो अभी साप सन नदर आ रही क्योंकि बाहर की रोशनी पड़ी है यहां काली वाले गाय बैठी कि तो समझ में नहीं आएगा पूरे कलोनी में गुंतों रखी है अगरी के अभी सारा है कि एक गाये नजर तक नहीं आ रही है और इस्थानी नागरिक है वो बोलने से बच रहे हैं वो बताना नहीं चाहते हैं शायद पड़ोसी का धरम निभा रहे हैं या किसी को बचा रहा है पर सचाई यह कि अंधेरे में गाये किसी की जान लेवा साबित हो सकती दुर घटना बड़ी से बड़ी हो सकती इन गायों के बैठे रहने से आब बताएं क्या रिहायशी शेत्र है यहां गौठान होना सही है यहां गौठान तो होना ही नीची है जो है उसका इस्थान अलग गशाओर बंदिया गया है बनाया गया है कई बार पेपर में आया जिए अन्यूज में आया है कि ऊंके लिए उसे शिफिमें तोड़ी कोठान के नागर देख लीजिए पुरे सेक्टर में नियुक्तunkans जी निया का यूंस अनलीus कि इसका दान को अधिन कोई बोलते नहीं प्रशासन की जिम्मेदार अधिकारियों को इस और ध्यान देना चाहिए और इस और व्यापक कदम उठाते हुए कॉर्णी वासियों को रहत प्रदान करना चाहिए ग्रेंडेसीन न्यूस के लिए शाहिन खान की रिपोर्ट